दिली में आम आदमी पार्टी और उप्राजिपाल विने कुमर सकसेना के भी जंग तेज होती दिखी है ताजा राजनेते घटना क्रम में उप्राजपाल के नोटिस के संदर्ब में बुद्वार को आयोजित प्रेस वारता में आम आदमी पार्टी ने कहा कि वे उप्राजपाल से माफी नहीं मांगेंगे इस मोगे पर आम आदमी पाठी के वरिश नेता और राज्य सभा के सदस से संजे सिंग ने इस मुद्दे पर आयूजित प्रेस वारता के दोरान ही उपरा जिपाल विने कुमार सक्सेना दोरा भेजे गए लीगल नोटिस की कौपी फार डाली किसी चोर भ्रस्ट व्यक्ती के नोटिस भेजने से मैं रुकने और डरने वाला नहीं हूँ और ऐसी नोटिसेस को दस बार भाड़के मैं फेकता हूँ तुम अगर ये सोचते हो कि तुम भ्रस्टा चार करोगे लूट करोगे और तुम्हारे इन भ्रस्टा चारों को इन नोटिसों के नीचे दबा लोगे ये संभाव नहीं है भारत का संविरान मुझे सच बोलने काधिकार देता है आपको बताएं संजे सिंग ने उपरा जिपाल विने कुमार सकसेना के मान हानी नोटिस की कॉपी को बुदवार को प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान फाड़ते हुए ये कहा कि विके सकसेना को मैं कहना चाहता हूँ कि भारत का संविधान मुझे सच बोलने का अधिकार देता है देश के सरवोच्च सदन का सदस्य होने के नाते मुझे सच बोलने का अधिकार है किसी चोर भ्रस्ट व्यक्ति के नोटिस भेजने से मैं रुकने या डरने वाला नहीं हूँ ऐसे नोटिस को मैं दस बार फार सकता हूँ तो चलिए आपको दिखाते हैं आगे और क्या क्या कहा गया ऐसे ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रही है पंजाब केसरी